Hello guys, welcome back to technical kewat ji YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम octafx में stop loss and target point के बारे में समझेंगे। दोस्तों आज की वीडियो बिगनर फ्रेशर ट्रेडर के लिए है जिन्होंने octafx में अभी ट्रेडिंग करना स्टार्ट किया है या फिर ट्रेडिंग करने का सोच रहे हैं। जैसा कि दोस्तों आपको पता है, without stop loss and target point के ट्रेडिंग करना risky होता है, इसलिए हमें stop loss and target point लगाना जरूरी होता है। तो किस तरीके से हम stop loss and target point लगाएंगे octafx में, चलिए समझते हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करिए, और चैनल पर पहली बार हैं तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसी आगे आने वाली लेटेस्ट वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, समझते हैं। जैसे कि दोस्तों आप देखेंगे यहाँ से मैंने octafx ओपन कर लिया है। तो आप देखेंगे यहाँ से G B P U S D के चार्ट मैंने ओपन कर लिया है। और यहाँ से दोस्तों आप जब भी आपके यहाँ पे stop loss and Target को लगाएंगे, इससे पहले आपको यहाँ से सेल एंड बाय में आपके ऑर्डर को प्लेस करना होगा। जैसे ही आप आपके ऑर्डर को प्लेस कर देंगे तो आप बड़े ही आसानी के साथ यहाँ से stop loss and target point लगा पाएंगे। जैसे कि दोस्तों आप देखेंगे यहाँ से मैंने अपनी ट्रेड को प्लेस किया है सेल बाय डायरेक्शन में। अभी एक ट्रेड यहाँ से प्लेस हो रही है आपको। चलिए मैं एक और ट्रेड यहाँ से प्लेस करके दिखाता हूँ जो कि बाय डायरेक्शन में, अभी सेल में हमारी ट्रेड प्लेस है। चलिए मैं आपको बाय डायरेक्शन में प्लेस करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे बाय के ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपकी ट्रेड इंस्टेंट यहाँ से प्लेस हो जाएगी, जो कि zero point zero one lot size के साथ ग्रीन आपको यहाँ पे नजर आएगा। ठीक है, इसके बाद दोस्तों आपको किस तरीके से मॉडिफाई करना है आप ध्यान देना। यहाँ पे आपको एक बॉक्स नज़र आएगा जिसमें दो दो बना हुआ है। इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके दोनों ही जो ऑर्डर हैं वो आप बड़े ही आसानी के साथ यहाँ से देख पाएंगे और किस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं वो आप देख पाएंगे। यहाँ से दोस्तों आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। जैसे ये मार्केट वाली लाइन आपको दिखेगी, यहाँ से अगर इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो मार्केट का चार्ट ओपन हो जाएगा। बीच में आप देखेंगे एक पेंसिल जैसा बना हुआ है, इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको मॉडिफाई बाय ऑर्डर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जैसे ही आप मॉडिफाई बाय ऑर्डर पर जाएंगे तो यहाँ से stop loss and Target दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। Stop loss के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप प्राइस में stop loss वाली प्राइस यहाँ से डालना है। जो भी आप stop loss की प्राइस यहाँ पर डालना डालना चाहते हैं वो प्राइस बड़े ही आसानी के साथ आप यहाँ से डाल सकते हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ से अभी जो लाइव प्राइस की अगर बात करें तो यहाँ से छः सौ तीस का लाइव प्राइस चल रहा है। यहाँ से हम मान लीजिए हमारा यहाँ से stop loss है छः सौ का रख, रखना चाहते हैं, ठीक है, यानी कि सैंतीस हज़ार छः सौ का हम यहाँ से रखना चाहते हैं। तो चलिए मैं यहाँ से आपको सैंतीस हज़ार छः सौ का करके दिखाता हूँ। डायरेक्टली भी यहाँ से अगर डालना चाहते हैं प्राइस तो कुछ इस तरीके से भी डाल सकते हैं, ठीक है। सैंतीस हज़ार सॉरी सैंतीस हज़ार छः सौ ये हो गया है ना। तो ये दोस्तों यहाँ से हमने सैंतीस हज़ार छः सौ का हमने stop loss रख दिया है। इसी के साथ अगर हम Target को भी मॉडिफाई करना चाहते हैं तो हम Target को भी यहाँ से मॉडिफाई कर सकते हैं। जो भी हम Target की प्राइस रखना चाहते हैं, जो भी आप रख सकते हैं Target की प्राइस। सपोज करिए आप यहाँ से अभी जो आपका Target है कुछ इस तरीके से यहाँ से बढ़ा सकते हैं Target. जैसे कि आप देखेंगे पचपन, छप्पन से चौवन के आसपास यहाँ से अभी आपका यहाँ पे Target चल रहा है। तो छः सौ का हमारा stop loss है और छः सौ सत्तर का यहाँ से हमारा प्रॉफिट है। तो कुछ इस तरीके से आप बड़े ही आसानी के साथ यहाँ से आपका Target को एंड stop loss दोनों एक साथ लगा सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि नहीं मैं stop loss को ही यहाँ से लगाना चाहता हूँ, तो सिंपली आपको मॉडिफाई कर देना है और यहाँ से दोस्तों जैसे ही आप मॉडिफाई करेंगे तो आपका ऑर्डर यहाँ से मॉडिफाई हो जाएगा। तो आप देखेंगे अभी जो हमारा यहाँ पे जो हमने ऑर्डर प्लेस किया है बाय डायरेक्शन में, तो ये अभी हमारा stop loss यहाँ से लग चुका है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि मैं यहाँ से Target भी लगाना चाहता हूँ, सिंपली आपको फिर से आपके पेंसिल के आइकन पर जाना होगा और यहाँ पे Target पर जाना होगा और Target जो भी आप यहाँ से रखना चाहते हैं, ठीक है, जो भी आप Target यहाँ पे रखना चाहते हैं वो Target आप यहाँ पे लगा दीजिए। तो जो भी आप Target यहाँ पे लगाना चाहते हैं वो Target आप यहाँ पे लगाइए। तो आप आपके Target को तो दोस्तों इस तरीके से Target को आप बढ़ा सकते हैं। यहाँ से जो भी आप Target यहाँ से रखना चाहें वो Target आप इजीली यहाँ से रख सकते हैं। अभी आप देखेंगे छः सौ बहत्तर का भी यहाँ पे प्राइस चल रहा है और अभी हमने यहाँ से रख दिया है सात सौ चौंतीस हमारा Target रख दिया है। यानी दोस्तों आपने जो आपके stop loss की प्राइस रखी है सैंतीस हज़ार पाँच सौ नवासी का जो हमने प्राइस डाला है, जैसे ही मार्केट सैंतीस हज़ार पाँच सौ नवासी मार्केट आएगा तो इंस्टेंट हमारा stop loss हिट हो जाएगा। जो हमने Target दिया है आप देखेंगे सैंतीस हज़ार सात सौ चौंतीस का हमने यहाँ पे Target दिया है। जैसे ही मार्केट इस वाली प्राइस पे आएगा तो हमारा Target यहाँ से हिट हो जाएगा। इसके बाद आपको सिंपली यहाँ से मॉडिफाई कर देना है। तो दोस्तों आपका यहाँ से Target इंस्टेंट लग चुका है और stop loss भी लग चुका है। अगर आप इसको बीच में मॉडिफाई करना चाहते हैं या फिर कुछ चेंज करना चाहते हैं तो बड़े ही आसानी के साथ आप यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं। या फिर किसी को हटाना चाहते हैं, माना कि stop loss sorry Target को आप हटाना चाहते हैं तो यहाँ पे Target को हटा सकते हैं, या फिर जब भी आप Target को यहाँ पे लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से Target को लगा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप बड़े ही आसानी के साथ यहाँ से stop loss and Target लगा सकते हैं। इसके साथ दोस्तों अगर आप चाहते हैं बीच में ही यहीं पे आपकी ट्रेड को क्लोज करना तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा यहाँ पे क्लोज का, ठीक है, कैंसिल जैसा। इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इंस्टेंट जो भी आपका यहाँ पे प्रॉफिट चल रहा है वो प्रॉफिट में आप यहाँ से आपकी ट्रेड को क्लोज कर सकते हैं। तो यहाँ से इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो प्रॉफिट था वो इमीडिएट बुक हो चुका है। आप देखेंगे zero point seven eight point यहाँ पे आपने बुक कर लिए हैं। तो इस तरीके से आप जब भी यहाँ पे target and stop loss लगाएं तो पहले प्राइस को सिलेक्ट कर लीजिए, क्या आपको प्राइस डालना है। इसके बाद बड़े ही आसानी के साथ आप यहाँ से आपके ऑर्डर्स में stop loss and target point बड़े ही आसानी के साथ लगा पाएंगे। तो
I hope दोस्तों आप अच्छे से समझ पाए होंगे किस तरीके से आपको octafx में stop loss and target point लगाना है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो से आपको थोड़ा कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसी आगे आने वाले लेटेस्ट वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते फिर नई और भी लेटेस्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye दोस्तों।